Hello friends, welcome back to our channel Plantss Space. आज हम आपसे सेलोशिया प्लांट पर बात करेंगे। ये एक ब्यूटीफुल Flowering Plant है जो कि हमने सीड से ग्रो किया है। इनके सीड्स हमें एक प्लांट कंपटीशन में गिफ्ट आए थे, जो कि हमने आपको पहले भी बताया हुआ है कि कुछ प्लांट और कुछ सीड हमें गिफ्ट में आए थे, तो उस पर भी एक वीडियो हम आपके साथ जल्दी ही शेयर करेंगे। सेलोशिया डिफरेंट टाइप्स के आते हैं, किसी में छोटे फूल खिलते हैं, किसी में बड़े फूल खिलते हैं, किसी में गुच्छे में फूल खिलते हैं और कोई बहुत बड़ा भी फूल हो जाता है इसका। तो इस तरह से सेलोशिया डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। और एक ड्वार्फ सेलोशिया भी आता है जो कि बहुत छोटा प्लांट होता है, कलरफुल प्लांट है, बहुत सारे कलर्स भी इसमें आते हैं। तो इस पर हमने एक वीडियो डाली हुई है कि किस तरह से आप सेलोशिया प्लांट को ग्रो कर सकते हैं। वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर चेक कीजिए। देखिए इसका फूल कितना बड़ा खिला हुआ है, लगभग एक हाथ से भी बड़ा इसका फूल खिला हुआ है। और ये गार्डन में रखा हुआ बहुत सुंदर लगता है क्योंकि दूसरे प्लांट्स के बीच में ये रखा जाता है तो ये एक कलरफुल लुक देगा। इसमें तीन कलर हैं, एक ये रानी कलर है जो कि मेजेंटा है, और एक वाइट कलर क्रीम कलर में है, और एक लाइट पिंक कलर में है। तो बहुत ही सुंदर ये लगता है। तो इस तरह से इसके फूल होते हैं। ये छोटी-छोटी कलियां एक ही स्टिक पर होती हैं और उनसे जब फूल खिल जाते हैं, फूल बन जाते हैं, उसके बाद ये फूल सूखने लगते हैं और उन्हीं से ही सीड्स बनते हैं। तो इसमें ब्लैक कलर के सीड्स होते हैं। वैसे तो कॉक्सकॉम्ब पर आप सभी ने सीड्स देखे ही होंगे, बिल्कुल कॉक्सकॉम्ब जैसे ही सीड्स होते हैं। सेलोशिया और कॉक्सकॉम्ब लगभग एक ही तरह के प्लांट होते हैं, बस इसमें डिफरेंट टाइप के फ्लावर खिलते हैं। तो इस तरह से ये देखिए, इस पर सीड भी बन रहे हैं, जो जो इसके फ्लावर खिलते जा रहे हैं वो ब्राउन होते जा रहे हैं और उसमें ब्लैक कलर के सीड्स बनते जा रहे हैं। तो इस तरह से ये जो प्लांट है इसने हमें बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग दी है। लगभग हमने इसको मार्च अप्रैल में ग्रो किया था, तब से ये फ्लावरिंग करता जा रहा है और अब अक्टूबर चल रहा है और अभी तक ये प्लांट फ्लावरिंग कर रहा है। अब इस पर सीड्स बनने लगे हैं, तो इसकी फ्लावरिंग धीरे-धीरे ख़त्म होती जाएगी। तो इस तरह से ये पूरी जो एक स्टिक है ये ब्राउन हो चुके हैं इसमें फ्लावर्स, तो इसमें सीड्स अच्छे से बन गए हैं। अब हम इनको कलेक्ट कर लेंगे और नेक्स्ट सीज़न के लिए स्टोर कर सकते हैं। तो सीड्स को आप हमेशा ऐसी जगह रखें जहाँ पर धूप ना आती हो, थोड़ा अंधेरा रहता हो और ठंडी जगह हो, नमी ना हो वहाँ पर बिल्कुल भी। तो इस तरह से इस पर सीड्स बन रहे हैं, तो हम इनको इकट्ठा कर लेंगे और स्टोर कर लेंगे। और इसमें न्यू फ्लावर्स भी खिल रहे हैं। जैसे जैसे ये फूल पुराने होते जाएंगे वैसे वैसे इसमें नई फ्लावरिंग भी होती जाएगी, क्योंकि विंटर में काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग करता है सेलोशिया प्लांट। और जो कॉक्सकॉम्ब होता है वो भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। और ये देखिए कितने छोटे से पॉट में लगा हुआ है, आपको देखकर बहुत आश्चर्य होगा। तो ये एक छोटी सी पॉलीथिन में लगा हुआ है और कितना बड़ा ये प्लांट हो गया है।
बहुत छोटी सी पॉलीथिन है, ज़्यादा इसमें सॉइल भी नहीं है और हम इस प्लांट में बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र भी ऐड नहीं करते हैं। कभी-कभी हम इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र डाल देते हैं, उसी से ही ये प्लांट इतनी अच्छी ग्रोथ कर रहा है। तो इस तरह से इस प्लांट ने हमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग दी है और छोटी सी पॉलीथिन में ही हमने इसको ग्रो किया हुआ है। तो इस तरह से आप बहुत सारे प्लांट इसके बना सकते हैं। इनके सीड्स गिरते रहते हैं और जब इनका टाइम आएगा, जैसे कि सीज़न आएगा इनका ग्रो करने का, तो कहीं-कहीं ये अपने आप से ही ग्रो हो जाएंगे। क्योंकि जब हम इस प्लांट को उठाते हैं या फिर ये हवा से हिलते हैं तो इनके जो पके हुए सीड होते हैं, जो पक चुके हैं, वो झड़ जाते हैं, तो वो अपने आप ग्रो हो जाएंगे। तो देखिए इसका सेकंड कलर ये क्रीम कलर है, जो कि हल्का वाइट है, हल्का क्रीम है और हल्का सा ग्रीनिश भी है। तो इस तरह से ये इसका सेकंड कलर है। तो ये एक छोटा सा प्लांट इसके साइड में ग्रो हो गया है और ये एक पुराना प्लांट है उसी का ही, तो इस पर फूल सूख चुका था इसलिए हमने इस प्लांट को हटा दिया। तो देखिए इस पर सीड्स बन चुके हैं और कुछ हमने इस पर से कलेक्ट भी किए थे और कुछ अभी इस पर रह गए हैं, उनको भी हम इकट्ठा कर लेंगे। तो इस तरह से काफ़ी बुशी फ्लावर खिला था, ये बहुत सुंदर लग रहा था। तो इस तरह से ये दो कलर हो गए हैं, दोनों ही कलर बहुत सुंदर लगे, आप भी ज़रूर ग्रो कीजिए। और ये इसका थर्ड कलर है जो कि लाइट पिंक कलर है, इसमें हल्का क्रीम शेड भी है और हल्का पिंक शेड भी है। तो इस तरह से ये दोनों का मिक्सचर लग रहा है थोड़ा थोड़ा। तो इस तरह से इसमें भी जो फ्लावरिंग है वो हो रही है और सीड्स भी बन रहे हैं। और इसका फ्लावर भी कुछ डिफरेंट है, इसमें कुछ कुछ कॉक्सकॉम्ब की तरह फ्लावर खिला हुआ है। जो इसकी टिप है वो कॉक्सकॉम्ब की तरह है बिल्कुल। तो इस पर भी सीड्स बन रहे हैं। अब हम इन तीनों के सीड्स को अलग-अलग रखेंगे जिससे हमें पता हो कि किसका कलर कौन सा है, तो कोई परेशानी नहीं होगी इससे हमें नेक्स्ट सीज़न में ग्रो करने के लिए। तो ये बहुत सुंदर लगते हैं। ये जो पिंक कलर वाले होते हैं ये तो बिल्कुल फ्लेमिंगो की तरह लगते हैं, जो कि एक बर्ड होती है फ्लेमिंगो, उसकी तरह लगते हैं। और देखिए इस तरह से इसके सीड्स बने हैं जो कि देखने में काफ़ी सुंदर लग रहे हैं। तो तीनों ही प्लांट बहुत अलग-अलग हैं, आपस में काफ़ी डिफरेंट हैं। कोई जो पिंक वाला है वो डिफरेंट टाइप का है, जो वाइट वाला है उसने डिफरेंट टाइप की फ्लावरिंग की है। और ये जो मिक्सचर है इन दोनों का ये दूसरे तरह से खिल रहा है, जैसे कि आप देख ही रहे हैं तीनों फूल एक दूसरे से बिल्कुल अलग हैं। तो काफ़ी अच्छा लगा इसे देखकर। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ऐसी ही अच्छी अच्छी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको आगे भी मिलती रहेंगी। और बेल बटन जो साइड में होता है, घंटी वाला बटन, उसको ज़रूर प्रेस कीजिए, उसी से आपको नेक्स्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती है और अच्छी अच्छी वीडियो आपको तुरंत मिलती रहेंगी।
तो देखिए ये भी काफ़ी छोटे से पॉट में लगाया हुआ है, जिसमें हमने आपको ग्रो करना दिखाया था, वो वीडियो आप ज़रूर देखिएगा हमने किस तरह से इसकी बास्केट तैयार की थी। तो ये जो पॉलीथिन हमने इस पर लगाई थी, ये देखिए कितनी आसानी से इससे बाहर आ जाता है और हम इस प्लांट को पॉट में से निकाल भी सकते हैं और वापस से इसको रख भी सकते हैं। तो इस तरह से ये बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रहा है। बहुत कम मिट्टी है, बहुत कम सॉइल है, उसमें भी बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रहा है। और इसका स्टेम जो रूट्स हैं इसमें वो इतनी मजबूत हो गई हैं कि ये मिट्टी को बिल्कुल छोड़ ही नहीं रही हैं। तो देखिए स्टेम भी काफ़ी हेल्दी है। इस तरह से तीनों कलर हमें मिले हैं, तीनों कलर बहुत सुंदर थे। आप भी ग्रो कीजिए, बहुत सुंदर लगता है ये। और जल्दी ही हम आपके साथ इसकी वीडियो शेयर करेंगे जिसमें हमें ये प्लांट्स और सीड्स गिफ्ट आए थे। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए आपको वीडियो कैसी लगी। ये एक ऐसा प्लांट है जो बिल्कुल केयर नहीं मांगता है। हम इसमें कुछ भी ज़्यादा फर्टिलाइज़र नहीं देते हैं, कभी-कभी हल्का सा लिक्विड फर्टिलाइज़र दे देते हैं और बहुत ज़्यादा केयर भी नहीं करते हैं, बस वाटरिंग करते हैं। केवल पानी से ही ये प्लांट खुश रहता है। और देखिए इस तरह से आप इसके सीड कलेक्ट कर सकते हैं। इसको हल्का सा प्रेस कीजिए और इससे ये सीड्स आ जाते हैं आपके हाथ में। हल्का सा आप इसको छू भी देंगे तो भी इनके सीड्स आपके हाथ में आ जाते हैं इजीली। ब्लैक कलर के सीड्स होते हैं जो कि अच्छे से पक चुके हैं। तो इनको स्टोर कर लीजिए और नेक्स्ट सीजन के लिए ग्रो कीजिए। बहुत अच्छे लगते हैं ये फ्लावर। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए आपको वीडियो कैसी लगी और कोई सजेशन देना चाहते हैं या कोई क्वेरी है तो ज़रूर हमसे पूछिए। और देखिए ये जो पिंक वाले हैं ये तो बिल्कुल फ्लेमिंगो के जैसे लगते हैं, बिल्कुल जब हवा चलती है तो ये इस तरह से हिलते हैं, तो ये बहुत सुंदर लगते हैं। ये देखना बहुत अच्छा लगता है, बिल्कुल बर्ड की तरह दिखते हैं ये। आप भी बताइए आपको कैसा लगा। Thank you.